तो हाँ बच्चों, आज जानते हैं कुछ ऐसी चीज़ों को जिनके बारे में कई लोग नहीं जानते। किचन में होती हैं, आसपास होती हैं, लेकिन उसके बारे में नहीं जानते। क्या करते हैं ये सब, कौन सी चीज़ अच्छी है, कौन सी चीज़ बुरी है, कौन सी हमें खानी चाहिए, कौन सी नहीं खानी चाहिए। और बच्चा लोग कैसे हो, चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। सबसे पहले देखते हैं ये munakka. इसको munakka कहते हैं, इसको बड़ी kishmish भी बोलते हैं। एक्चुअल ये नॉर्मल जो raisins होती है ना, raisins की क्वालिटी है, लेकिन ये बड़ी है, इसके अंदर सीड्स है, इसकी ये पहचान है। इसे बहुत फ़ायदेमंद कहा गया है। डॉक्टर्स कहते हैं कि इसे खाना चाहिए। सुबह उठकर आप खा सकते हैं, रात को भिगाकर, या फिर रात को सोते समय दूध में उबाल कर भी इसे खा सकते हैं। कॉन्स्टिपेशन तो दूरों भाग जाता है इससे। बहुत ही हेल्दी है, हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है कई गुना। बहुत अच्छी चीज़ है। कैंसर से तो लड़ने में बहुत ज़्यादा मददगार है। ऐसी चीज़ को हमें खानी चाहिए डेली रूटीन में। अब ये कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमें मुंह का टेस्ट खराब हो जाता है, ऐसे लगता है कि कुछ ना कुछ खाया जाए जिससे मुंह का स्वाद अच्छा हो। तो आप कैसे बना के रखेंगे इसको, ये देखिए। तो अब इसे बना के कैसे रखें वो देख लेते हैं। यहाँ देखिए, इसकी पहचान ये है, नॉर्मल जो छोटी raisins होती हैं, छोटा kishmish, उसके अंदर सीड्स नहीं होते, और ये जो बड़ी होती है ना, इसके अंदर सीड्स होते हैं। देखा आपने मैंने कैसे सीड्स को निकाल लिया। इस तरीके से चाकू से कट लगाएं और निकालते जाएं। अब एक मैंने पैन लिया है, स्लो फ्लेम किया है, पाँच सात मिनट इसे स्लो गैस पर पकाएं। इससे होगा क्या, इसका मॉइस्चर भी निकल जाएगा, अच्छे फूल सी जाएंगे। अब इसमें कोई ज़्यादा मसाले नहीं डालने, जरा सा काला नमक, काली मिर्च, चाहे तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और इसे मिक्स करके बहुत सारी क्वांटिटी में बना के एक एयर टाइट जार में रख दीजिए। यकीन मानिए चार छः दाने रोज खाएंगे, आपको फ़र्क अपने आप पता चलेगा और टेस्टी भी बहुत लगेंगी। चलिए एक दूसरी चीज़ देख लेते हैं। ये है कैंडी। इसको आपने घर में देखा ज़रूर होगा, लेकिन हो सकता है आपको इसके बारे में पता नहीं। और कैंडी भी कई टाइप की होती है। कैंडी मतलब ये भी गन्ने से ही बनती है, जैसे गन्ने से चीनी बनती है ना, बिल्कुल उसी से ही ये बनती है, लेकिन सबका अलग-अलग तरीका है कैसे ये बनती है। सबसे बड़ी जो बात है इसमें, इसमें कोई केमिकल नहीं डाला जाता, ये नेचुरल तरीके से बनती है और ये हमारे लिए हेल्दी होती है। जो भी न्यूट्रिएंट्स हमें गन्ने से मिलना चाहिए वो सारे इसके अंदर हमें मिलते हैं। और इसके साथ जो छोटी-छोटी है ना, ये क्यूब्स वाली, कई बार आपने देखा होगा पूजा में, प्रसाद में वो मिलती है, थोड़ी सस्ती ज़रूर मिलती है, लेकिन ये हार्मफुल है। मतलब चीनी जैसा ही जो काम करता है, जो चीनी हमें डॉक्टर कहते हैं हार्मफुल है, तो ये भी हमें उतना फ़ायदा नहीं देगी, क्योंकि ये भी कई प्रोसेस के बाद बनकर तैयार होती है।
जैसे चीनी भी गन्ने से ज़रूर बनती है, लेकिन उसको कई बार कई केमिकल्स से निकलना पड़ता है, गुजरना पड़ता है, तब जाके वो वाइट कलर की चीनी बनती है। मैं ये नहीं कहूँगी कि चीनी को आप टोटल बंद कर दीजिए, और मैं भी कहाँ चीनी बंद करती हूँ, कितनी सारी रेसिपी में तो चीनी डलती है, पर जहाँ तक हो सके कोशिश ये करना चाहिए कि हमें घर में अगर मीठा खाना है तो गुड़ को पहले यूज़ कीजिए, शहद को यूज़ कीजिए, छुआरों को यूज़ कीजिए, मुनक्कों को यूज़ कीजिए, डेट्स को यूज़ कीजिए। लेकिन उसके बाद जब हमें चीनी की बारी आए, चीनी ज़रूर डालना है, तब आप कोशिश करें कि चीनी को जितना हो सके अवॉइड करके ये मिश्री को डालें, कैंडी को, जो थ्रेड वाली कैंडी है, जो अनइक्वल शेप वाली है। ये नेचुरल तरीके से जो बनती है ना, तो जो सारे फ़ायदे मिलने चाहिए इससे, वो हमें इससे मिलते हैं और स्वाद में कोई फ़र्क नहीं है। बस मेहनत ये करनी पड़ती है, इसको हमें खलबत्ते से या किसी से कूटना पड़ता है, उसके बाद इसमें मिक्सी में पीसना पड़ता है, तब जाके ये पाउडर बनता है। और घर में ही बनाना चाहिए पाउडर, कभी भी बाहर से नहीं लेना चाहिए, क्योंकि बिना मिलावट वाला हम घर में बना सकते हैं। इसी तरीके से आता है एक देसी खांड, शक्कर बूरा, वो भी हमें यूज़ करना चाहिए, उसमें भी कोई केमिकल नहीं होते। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो हमें जानकारी होनी चाहिए। अब आपकी इच्छा है, जब कभी आपको मन करे कि मिश्री कैंडी क्या है, हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं, तो आप आराम से इसे यूज़ कर सकते हैं। अब बारी आती है ये मिश्री मिलेगी कहाँ? किसी ड्राई फ्रूट की शॉप पर मिलेगी, किसी अच्छे किराने स्टोर पर मिलेगी, या पूजा का जहाँ सामान मिलता है वहाँ आपको मिल जाएगी। इस तरीके से हम कई चीज़ों में चीनी को अवॉइड करके इस मिश्री को, इस कैंडी को यूज़ कर सकते हैं। हमारा काम तो आसान हो जाएगा। अब चलते हैं बच्चों उस ट्रिक के लिए जिसके लिए बहुत सारे कमेंट्स मुझे आए थे। कई सारे लोग मुझसे यही पूछते हैं कि ऑयल कितनी बार पकाना चाहिए, जले हुए ऑयल को कैसे साफ़ करना चाहिए, कितनी बार उसे यूज़ करना चाहिए। तो चलिए चलते हैं, जितनी मुझे जानकारी है थोड़ी बहुत वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ऑयल के लिए जब भी हमें कढ़ाई रखनी होती है, इंडिया में तो ख़ास तौर से सभी के घर में हफ्ते में एक दो बार तो कढ़ाई रखी ही जाती है, कुछ ना कुछ डीप फ्राई होता ही है। तो ऐसे में हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि कढ़ाई छोटे से छोटी ली जाए और उसमें कम ऑयल में हम डीप फ्राई कर सकें, जिससे हम ऑयल को कम पकाएंगे तो होगा क्या, वो बचेगा भी हमारे पास कम। और हाँ, अगर आपने पका भी लिया या कम ऑयल बच भी गया तो अब उसको हम कैसे रखें?
हमने यहाँ पर फ्राई किया, ये देखिए टमाटर की मटरी बन रही है और इसने अपना कलर छोड़ा, ये बहुत ही रेड कलर का ऑयल हो गया। अब सबसे पहला काम, चाहे रेड हो या ना भी हो, कई बार रेड नहीं होता, नॉर्मल हम फ्राइंग करते हैं, तो उसे छान के ज़रूर रखिए। ऐसा क्यों? क्योंकि जो ये फूड पार्टिकल्स होते हैं ना छोटे-छोटे, जो उस ऑयल के अंदर गिर जाते हैं, उस ऑयल को ख़राब कर देते हैं और ज़्यादा ख़राब करते हैं। तो ऐसा ना हो तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, एक छन्नी लेनी होगी, उसके ऊपर या तो एक पेपर नैपकिन रखिए या एक पतला सा बारीक कपड़ा रख लीजिए। उसके बाद इस ऑयल को छान लीजिए। उससे क्या होगा, ये जो फूड पार्टिकल्स है ना, आपके ऑयल को ख़राब होने से बचाएंगे। अब हमने इसे छान लिया, ये देखिए, लेकिन ऑयल का कलर तो अभी भी येलो है। या तो इसे कैसे करेंगे आप, साइड सब्जियां जो बनाते हैं अक्सर उसमें यूज़ कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा इस ऑयल को हम तीन बार फ्राई कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद हमें हटा देना चाहिए। और एक बात, इसे हमें कभी-कभी पीला कभी ऑयल हो जाता है तो उसे साफ कैसे करें, ये एक ट्रिक देख लीजिए। यहाँ मैंने उसी पीले ऑयल को एक पैन में डाल दिया और कुछ आलू ले लिए। आप आलू ले सकते हैं, आलू हमेशा हमारे घर में होते हैं, अदरक होती है हमारे घर में, अदरक के छोटे से पीस ले लीजिए, और या इमली का छोटा पीस वो भी ले सकते हैं। इमली से भी ये पूरा पीलापन हटा हट जाता है। तो इमली ले सकते हैं, अदरक ले सकते हैं या आलू ले सकते हैं। आलू क्योंकि घर में होता है हमेशा, तो मैंने आपको आलू को फ्राई करके दिखा दिया। इससे ये कलर जो होगा ना ऑयल का, काफ़ी लाइट हो जाता है। और जो आलू हैं आपको फेंकने नहीं है, इसे आप सब्जी में यूज़ कर सकते हैं। अदरक को भी छोटे-छोटे पीसेस करके आप सब्जी में यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको दोबारा से छान के आपको दिखा देती हूँ कि कैसे ये ऑयल बिल्कुल साफ हो गया है, काफ़ी हद तक लाइट हो गया है। इसे यूज़ कीजिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। अगर पहली बार इस चैनल पर आए तो आप इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाएं।